आज इस ट्यूटोरियल में हम दिखाएँगे कि ZX panel में डिवाइसेस को टेक्स्ट कैसे देते हैं। पहले लेवल टू ऑपरेशन एनेबल करने के लिए टिक बटन दबाएँ और अब पैनल डिस्प्ले लेवल टू पासवर्ड के लिए पूछेगा। कीपैड से लेवल टू पासवर्ड डालें। अब पैनल डिस्प्ले में मेन्यू यूज़र ऑप्शन दिखाएगा। कमीशनिंग के ऑप्शन में जाने के लिए वन दबाएँ। अब पैनल डिस्प्ले लेवल थ्री पासवर्ड के लिए पूछेगा। कीपैड से लेवल थ्री पासवर्ड डालें। इसके बाद डिस्प्ले में कमीशनिंग मेन्यू ऑप्शन आ जाएगा। हमें कॉन्फ़िगर ऑप्शन चुनना है, उसके लिए वन बटन दबाएँ। अब लूप नंबर सिलेक्ट करें जिसमें डिवाइस लगे हैं। जैसे कि हमने डिवाइसेस लूप वन में लगाए हैं, तो हम कीपैड में वन दबाएँगे लूप नंबर वन चुनने के लिए। अब डिवाइस ऑप्शन चुनने के लिए दो दबाएँगे, पैनल डिस्प्ले एक मैसेज दिखाएगा, begin inspect at address number one. हम एमजेड बटन दबाकर जो एड्रेस चाहिए वो चुन सकते हैं। जैसे कि हम वन नंबर डिवाइस को नाम देना चाहते हैं, तो हमने डिस्प्ले में वन एड्रेस देंगे और एंटर बटन दबाएँगे। पैनल डिस्प्ले इस डिवाइस का संपूर्ण विवरण दिखा रहा है। अब कीपैड में एमजेड बटन दबाएँगे और हमें बहुत सारे विकल्प डिस्प्ले में दिख जाएँगे। इसमें हमें सेंसर टेक्स्ट चुनना है, उसके लिए पैनल के कीपैड में एक दबाएँ। सेंसर टेक्स्ट में टेक्स्ट एंट्री करने के लिए हमारे पास तीन अलग-अलग तरीके हैं: कीवर्ड्स, नंबर्स और लेटर्स। जो मोड अभी इस्तेमाल हो रहा है वो हमेशा स्क्वायर ब्रैकेट में पैनल डिस्प्ले में दाईं तरफ दिखेगा। हम क्रॉस बटन दबाकर कीवर्ड्स, लेटर्स और नंबर मोड बदल सकते हैं। कीवर्ड मोड हमें अक्सर इस्तेमाल होने वाले शब्दों को एक ही बटन से डालने के लिए अनुमति देगा। कीवर्ड्स पैनल में पहले से ही डिफाइंड होते हैं, हम उससे अपने इच्छा अनुसार परिवर्तन नहीं कर सकते। नंबर मोड 0 टू 9 नंबर डालने की अनुमति देता है। हम दो नंबर और शब्दों के बीच में जगह ग्रेटर देन बटन दबाकर दे सकते हैं और लेस देन बटन दबाकर हम नंबर या शब्दों को संपादित कर सकते हैं। लेटर मोड हमें अल्फ़ाबेट डालने की अनुमति देता है।
हम कीपैड में पहले से labelled A to M alphabet इस्तेमाल कर सकते हैं। N to Z alphabet के लिए पहले शिफ्ट बटन को होल्ड करें और फिर कीपैड में जो अल्फ़ाबेट चाहिए उसका बटन दबाएँ। जैसे कि हम लेटर मोड में हैं और हम पुराने टेक्स्ट नाम को संपादित करना चाहते हैं और शब्दों के बीच में जगह भी देना चाहते हैं, तो हमें उसके लिए क्रॉस बटन दबाकर नंबर मोड चुनना पड़ेगा। उसके बाद लेस देन बटन दबाकर पुराने टेक्स्ट मिटाने पड़ेंगे और ग्रेटर देन बटन दबाकर जगह देना पड़ेगा दो शब्दों के बीच में। फिर लेटर मोड में आने के लिए क्रॉस बटन दबाना पड़ेगा। टेक्स्ट नेम देने के बाद एंटर बटन दबाकर सेव करेंगे। अब कमीशनिंग मोड से बाहर आ जाएँगे। हमारी ट्रेनिंग के बारे में और अधिक जानने के लिए और अपने पोटेंशियल को परखने के लिए Honeywell discover training dot com पर विजिट करें।